वीडियो सुरू करने से पहले हम लोग credit card bill payment application के बार में बात करेंगे जिसका नाम है credit अगर आपको credit card का bill payment करना है तो अभी सबसे अच्छा मौका है क्योंकि IPL के दौरान अगर आप लोग credit card का bill payment करते हो तो 100% cashback आप लोग को मिल सकता है अगर जो भी आप लोग payment करोगे उसका 5% cashback आपके bank account में directly credit हो जाता है और जो भी आप लोग payment करते हो वो instantly settlement हो जाता है जो की other application में कम से कम 48 hour लग जाते हैं और हरकेक payment के उपर पांच करोड से जादा तक का reward अभी IPL सीजन में मिल रहा है तो आप लोग credit card का bill payment करना है तो credit से ही करें लिंक उसका description में दिया हुआ है Hello everyone, welcome to my youtube channel A.H.R.P.N. कैसी हैं आप लोग So इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे assignment submission करने के बारे में Guidelines Release कर दिया है, Notification Release कर दिया है उसके बार में भी बात करेंगे बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और complete जरूर देख लिएगा देखो इससे पहले जब यह pandemic स्टार्ट नहीं हुआ था तभी इगनु में offline ही assignment submit होता था उसके लिए अगर online लेना चाहते हैं तब उनके लिए क्या क्या क्णिशन है क्या-kया गाइड्लाइन को follow करना है और अगर offline लेना चाहते हैं तब तो कोई दिकत की बात ही नहीं है इसलिए अभी सब इस्टूडेन वेट कर हैं कि उनके regional center के तरफ से कब guidelines release की जाएगी और ये भी डाउट है कि assignment submission का last date कब है सबसे पहले मैं assignment submission करने के last date के लेकर clear कर दूँ कि बहुत से student को जो यह लग रहा है कि 30 September तक last date ऐसा नहीं है आप लोग अराम से October तक assignment submit कर सकते हो हलाके हर एक जगापे आपको 30 September ही नजर आ रहा होगा क्योंकि वो by default December session का 30 September ही रहता है लेकिन आप लोग October तक submit कर सकते हो मैंने बहुत सारी regional center से internally बात किया है और notification इसलिए नहीं release किया गया है क्योंकि कभी भी date extend होने कराता है तो last date के एक दिन पहले या last date इस दिन रहता है उसी दिन notification release होता है तो date extension का या तो आपको 29 सारी को notification मिल जाएगा या 30 को मिलेगा या तो उसके बाद यानकि 1 October को मिल जाएगा उसके बाद से जो new circular आया है वो है मधुराई regional center जो कि तामिलाडू में पढ़ता है उनके तरफ से भी notification release कर दिया गया यह circular आप लोग अपने screen के उपर देख पा रहे होगे वहाँ पे भी announce कर दिया गया है कि मधुराई regional center के यतने भी student है उनको offline ही assignment submit करना होगा भुमनेशोर regional center ने पहले बोल दिया मधुराई regional center ने भी बोल दिया कि offline submit करेंगे रगुनाद गंद ने अल्री किलियर है उनके तरफ से कि वह offline ही assignment submit लेंगे इस बार यहाँ पे आप लोग किलरली देख सकते हो कि दिसमाद हो जब भी session के assignment के लिए वो offline ही assignment submit लेंगे तो जितने भी student है जोदपूर regional center के मधुराई regional center के फुमनेशोर regional center के आहमेदाबर regional center के वो लोग note down कर लेंगे आप लोग को offline ही अपना assignment submit करना होगा ठीक है दिली 3 regional center तो online assignment लेंगे रहे हैं और उसके लिए उन्होंने फिर से guidelines में तो चेंज किया है जहाँ पे guidelines का section था उसमें फिर बदल किया है तो जब भी दिली 3 regional center के student जब भी assignment submit करने जाएंगे तो पहले जो fresh guidelines है वो पर लेना क्यूंकि वो लोग daily daily अपना guidelines है वो release करते हैं और जो भी email id है उसका capacity जब exhaust हो जाता है तो उसको लोग change कर देते हैं तो make sure आप लोग जब भी submit करने जाओ तो recently एक मरतवा देख लो कि आपके जो study center है उनके तरफ से email id सेम है या फिर change कर दिया गया उसके अलावा क्या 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 notification है कोलकता regional center के तरफ से practical bca mca cit pg dlan उनके लिए यह सभी program के लिए जो practical का schedule है वो release कर दिया गया यह आप लोगा पने screen के उपर देख पा रहे होगे और यहां पर मैं एक और बात add करना च के student है जिनका CHE practical होगा PHE practical होगा या LAC का practical होगा उनका first week of October के बाद से notification release करना start कर दिया जाएगा actually आप लोगा जो practical होता है वो सभी colleges में होता है और MHA के guidelines के हिसाब से एक October के बाद से जितने भी educational institution है वो अराम से अपना means college open कर सकते हैं तो आप उसके बाद से आप लोगा practical कंड़ करवाय जाएगा और उसके लिए regional center के तरफ से ही बकायदा notification release की जाएगी तो जितने भी BSC क student है जिनका LAC, PHE और CHE ये तीनों practical है उनके लिए मैं यहीं बता दू कि आप लोग अक्तूबर तक wait कर लीजे मिंस first week of October में आपका guidelines release हो जाएगा उसके बाद से आप लोग अपना practical दे सकते हो और schedule release कर दिया जाएगा ठीक है ये अभी BCA, MCE, CIT और PGDLAN जो प्रोगाम है उ इन सब का description में मैंने link दे दिया टेलिग्राम चैनल पर भी आप लोग को सभी schedule मिल जाएगा तो वहां से आप लोग download कर सकते हो तो अभी के लिए फिलहाल कितने regional center ने guidelines release किया है उसमें से madurai regional center ने जोतपूर regional center ने साथी साथ दिलिथरी regional center ने भूमनेश्वा regional center ने रगुना regional center में बहुत से student है तो उनके तरफ से अभी clearance नहीं हुआ है मैंने एक staff से बात किया था तो उन्होंने बोला है कि हम अभी order का wait कर रहे है regional center के तरफ से अभी तक उन्होंने decide नहीं किया है और यह सभी चीज़ डिपेंड करेगा कि कहां पे किस तरीका का situation है अगर बाहर्त तो यहां पे online offline दोनों offer किया जाएगा या फिर सिर्फ online किया जाएगा ऐसा नहीं होगा कि आपको offline जाने के लिए बोला जाएगा मैं आप लोग को यह सभी important information देना चाला था जो guidelines release की गई है regional center के तरफ से और आइच्था आप release करना है start कर दिया गया है तो आपके भी regional center के तरफ से जल्दी ही release कर जी जाएगे उसके बास से आप लोग इसामिट कर सकते हो तो अभी आप लोग इसामिट बनाओ सब्मिट कब करना है कैसे करना है वह मैं आप लोग को चैनल के थूरू ही बताऊंगा जैसे आप लोग का guidelines release हो जाएगा तो यह सबता है इस वीडियो में मुझे उमीद है कि आप लोग पसंद आया हुगा एक जूरू कर दे सभी फेंट के साथ सेयर करें तक उनको भी सभी information मिल पाए किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे comment box में लिख सकते हैं या मुझे directly call करके भी अपना डाउट के लिए कर सकते हो अगर आप लोग चाहें तो यह चल्पने चैनल को Instagram, Telegram और Twitter पर भी follow कर सकते हो सबी कलेंग description में दिया हुआ है so thank you so much for watching this video have an awesome day thank you so much झाल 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 झाल